प्रिय छात्रों, आज की क्लास में ये आपका एक तरीके से इकोनॉमिक्स से रिलेटेड आपकी समितियों से संबंधित क्वेश्चन आपकी एग्जाम्स में या परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। उसी समितियों के संबंध में कि किस समिति का संबंध किससे है, उसी के संबंध में मैं ये वीडियो लेकर के आया हूँ। तो इसमें आपका केलकर समिति और इस केलकर समिति का संबंध जो है पिछड़ी जाति के समीक्षा हेतु इसका गठन किया गया, जो कि विजय केलकर इसके अध्यक्ष थे। जितनी भी समितियां बनी हुई हैं उन सभी समितियों के अध्यक्ष के नाम पर ही इन समितियों का गठन किया जाता रहा है। और ये जो समितियां हैं इसमें अन्य सदस्य भी शामिल हुआ करते हैं, लेकिन जो भी इसका अध्यक्ष होता है समिति का, उसी के नाम पर इन समिति का गठन किया जाता है और उसको, उस समिति को उन क्षेत्रों में समीक्षा करने के लिए या रिपोर्ट सौंपने के लिए कार्य दिया जाता है। तो केलकर समिति का संबंध पिछड़ी जाति के समीक्षा हेतु इसका गठन किया गया। दूसरा है आपका नरसिम्हन समिति, और नरसिंहन समिति में का गठन जो है वो बैंकिंग में किस तरीके से सुधार किया जाए इसकी रिपोर्ट प्राप्त करने के लिए नरसिंहन समिति का गठन किया गया। उसके बाद से आपका है चलैया समिति, और चलैया समिति जो है वो कर सुधार तथा काले धन की समाप्ति हेतु किया गया है। अब आपका अगला है स्वामीनाथन समिति, और इस स्वामीनाथन समिति का गठन जो किया गया था वो जनसंख्या नीति के निर्धारण हेतु किया गया था कि जनसंख्या को किस तरीके से लगाम लगाया जाए, और उस समिति के अध्यक्ष स्वामीनाथन थे। तो स्वामीनाथन समिति का संबंध जनसंख्या नीति से है। उसके बाद से भूतलिंगन समिति का संबंध जो है मजदूरी, आय और कीमत के निर्धारण से है। फिर उसके बाद से जैसे कि पहले हम लोग केलकर समिति पढ़े और उसी में हमने बताया कि विजय केलकर की अध्यक्षता में, फिर दोबारा विजय केलकर की अध्यक्षता में एक विजय केलकर समिति का गठन किया गया जिसका संबंध प्राकृतिक गैस मूल्य से है। उसके बाद से आपका है वाई बी रेड्डी समिति, और इस वाई बी रेड्डी समिति का संबंध कर नीति की समीक्षा से है। राजीव ढोलकिया समिति, और इस राजीव ढोलकिया समिति का निर्धारण जो किया गया था वो जीडीपी की गणना हेतु किया गया था। उसके बाद से आपका है स्वर्ण सिंह समिति, और इस स्वर्ण सिंह समिति का संबंध मूल कर्तव्य से है। ये कई परीक्षाओं में आपका पूछ चुका है। और ये जो मूल कर्तव्य के लिए समिति बनी थी उस समिति का क्या नाम था? स्वर्ण सिंह समिति नाम था। और इसी स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर संविधान में मूल कर्तव्य को भी जोड़ा गया था। उसके बाद से सच्चर समिति, और सच्चर समिति का संबंध मुस्लिमों के सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक स्थिति के सुधार हेतु इसका गठन किया गया था। रंगराजन समिति, जिसका संबंध निजी क्षेत्र में सुधार तथा पेट्रो उत्पाद में सुधार हेतु किया गया था।
दीपक पारिख समिति का संबंध वित्तीय मामलों में सुधार हेतु किया गया, जबकि तेंदुलकर समिति का संबंध गरीबी रेखा के नीचे जो भी व्यक्ति निवास कर रहे हैं उनके संबंध में समीक्षा करने के लिए तेंदुलकर समिति का गठन किया गया और ये कई परीक्षाओं में आपका पूछ चुका है। उसके बाद से आपका सरकारिया आयोग, और इस सरकारिया आयोग का संबंध आपका केंद्र राज्य संबंध से है और ये सरकारिया आयोग से भी रिलेटेड आपका क्वेश्चन कई परीक्षाओं में एग्जाम्स में पूछ चुका है, जिसका संबंध केंद्र और राज्य से है। भगवती समिति, और ये पीएन भगवती जो थे एक सुप्रीम कोर्ट के जज हुआ करते थे और उसी सुप्रीम कोर्ट के जज पीएन भगवती की अध्यक्षता में भगवती समिति का गठन किया गया, जिसका मुख्य उद्देश्य था बेरोजगारी उन्मूलन, मतलब बेरोजगारी से कैसे निजात पाया जाए, इसके संबंध में रिपोर्ट तैयार करने की जिम्मेदारी पीएन भगवती को दी गई थी, जिसे भगवती समिति के नाम से जाना जाता है। उसके बाद से आपका जानकी रमन समिति, और ये जानकी रमन समिति का संबंध प्रतिभूति घोटाला से है और ये जो आपका शेयर मार्केट में घोटाला वगैरह हुआ था उसी के संबंध में जानकी रमन समिति का गठन किया गया। अगला आपका है वांचू समिति, और उस वांचू समिति का संबंध प्रत्यक्ष कर निर्धारण से है कि प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत कौन-कौन से कर रखे जाएं और इसकी कैसे भरपाई की जाए। उसके बाद से आपका है बलवंत राय मेहता समिति, और इस बलवंत राय मेहता समिति जो कि बलवंत राय मेहता नामक व्यक्ति थे और इन्हीं की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया और इनको पंचायती राज प्रणाली का जनक भी माना जाता है। तो बलवंत राय मेहता समिति का संबंध जो है वो आपका पंचायती राज व्यवस्था से है और ये भी आपका कई परीक्षाओं में क्वेश्चन आ चुका है। उसके बाद से नानावती आयोग, और नानावती आयोग का संबंध गोधरा कांड से है और जो गुजरात में गोधरा कांड हुआ था उसी की जांच करने के लिए नानावती आयोग का गठन किया गया था। उसके बाद से आपका है लिब्राहम आयोग, और ये नानावती आयोग से भी रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आ जाते हैं। लिब्राहम आयोग जिसका संबंध बाबरी मस्जिद की जांच हेतु किया गया था। तो इस तरीके से इतनी समितियां आपके एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं और इसमें से रिपीट होने की भी संभावना बनती है। तो इस तरीके से किसी भी एग्ज़ाम के लिए जो कि आपका सीपीओ वगैरह का एग्ज़ाम हो, किसी भी एग्ज़ाम में ये सभी समितियों में से एक आध दो क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में इकोनॉमिक्स बेस्ड पे क्वेश्चन बन जाते हैं। तो इस तरीके से समितियों का ये पूरा वीडियो समाप्त हुआ। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.